आज हम और्नामेंटल राइटिंग कर रहे हैं इसलिए हम स्केल लेंगे और नौरे शीर स्केल लेट साइड और राइट साइड पे जितनी स्केल की ब्रैथ है उससाब से लाइन्स लगाएंगे और ऐसे ही लाइन्स जो हैं नीचे अली साइड पे जितनी स्केल की ब्रैथ है उससाब से लाइन्स लगाएंगे अब जो लाइन लगाई है नीचे की तरफ वहाँ पर हम स्केल रखके लेप्ट साइट और राइट साइट पर हम टू पॉइंट लगाएंगे और एक आर्क लगाएंगे जो इम पॉइंट्स को मिलेगी अब जो पहले दो पॉइंट लगाएंगे वहाँ पर हम स्केल रखके हम एक दो पॉइंट और लगाएंगे लेप्ट और राइट साइट पर और हम शीर्स का सेंटर पॉइंट भी निकालेंगे और यह आर्क लगाएंगे यह आर्क जो हम लगा रहे हैं तो उसमें जो डिस्टेंस है वो हमारे स्केल की ब्रैथ के अंसार है अब यह जो पार्ट हम रेडी कर रहे हैं यह भी जो डिस्टेंस है वो स्केल की ब्रैथ के अंसार रखा हुआ है आप इसको बड़ा या शोटा कर सकते हो और ये हमारे पास एक ribbon ready हो गया है जिसमें हम जैग नेशा लिखेंगे अब आपनी जैग नेशा लिखना है और फ्री हैंड लिखना है सबसे पहले हम इसको सिंगल लाइन में लिख रहे हैं और ये left side को भी touch कर रहा है और right side को भी touch कर रहा है अब हम इन letters को board करें तांके हम इसमें colouring कर पाएं जैग नेशा का J capital रखा हुआ है हमने और G भी capital है और जितने दूसरे letters हैं उस सब small में लेकर जा रहे हैं ये writing आप पर pen करता है कि आपने अपनी writing को कैसे लिखना है ornamental shame में बस इसी बात का द्यान है कि जितनी space हमारी left side पे है अब हमने sheets का center point निकाला हुआ है और ये center point से हम 6 cm left side और 6 cm right side आप इसे बड़ा और शोटा भी कर सकते हो हम एक podcaster ready कर रहे हैं जिस पे हम गनेश्या जी की मूर्ती बनाएंगे कि बनाएंगे हम ये distance यो है वो तू सेंटीमेटर या वन सेंटीमेटर ले सकते हैं क्योंकि हमने एक यहां पर भी आर्क बनानी है और ये हमारा podcaster ready हो जाएगा और इसके उपर हम गनेश्या जी की ड्रॉइंग करेंगे ये गनेश्या जी को हमने नाचते हुए दिखाया है आप इनको किसी भी रूप में दिखा सकते हो जब हमारी ड्रॉइंग कंप्लीट हो जाए तो हम black sketch pen या black pen से जो हमारा gel pen होता है हम उन से इसकी outlining करेंगे और जितनी भी ड्रॉइंग है सब की outlining हो जाएगी और जितनी भी extra lines होंगी हम उन उसको अच्छे से race कर देंगे आप मैं से से पीड कर रहा हूं कि आप इस पे black sketch pen या black marker भी यूज कर सकते हो इसे ही हम जितने भी letters हैं उनको भी black pen से या black sketch pen से या black marker से इसकी outlining कर देंगे आगे च्टगा इसे देंगे आगा है और जवी आगे इसको अच्छे से रेस करेंगे जितनी भी extra lines हैं और फिर हम coloring start करेंगे coloring के लिए हम pencil color और oil pastels दोनों color यूज़ करेंगे सबसे पहले हम pencil color यूज़ करेंगे और pencil colors में आपको पाता है कि सबी एक-एक ही color होता है लेकिन oil pastels में family colors होते हैं जैसे yellow color है उसमें yellow है medium yellow है फिर dark yellow है सबसे पहले अगर आप इसमें जो letters है इनकी shadow देना चाहें तो आप shadow दे सकते हैं अगर आप ऐसे शोड़ना चाहें तो ऐसे भी शोड़ सकते हैं आप shadow देने से क्या होगा कि यह हमारे अब मैं इस मूर्थी के पीशे background में एक drawing बनाना चाहता हूँ इसलिए मैंने प्लेट का इससे माल किया है सरकल लगाने के लिए आप pencil colors हम यूज कर रहे हैं सबसे पहले हमने lemon color यूज कर रहे हैं जब भी आप pencil color करो अगर light रखना है तो फिर color pencil को back side से पकड़ना है अगर उसको थोड़ा dark दिखाना है तो उसको आगे से जहां पर हमारा ladder होता है कहां से पकड़ सकते हैं जब भी हमने colors करने पहले light color करने फिर उसको dark करना है चाहे oil pasters हैं चाहे pencil colors हैं इसमें जो oil pasters color यूज हो रहे हैं उनके numbers आपको बता दिये जाएंगे लेकिन pencil colors के कोई number नहीं होते हैं उसमें सिर्फ single single colors ही होते हैं जैसे yellow, red, brown, blue लेकिन oil pastels में जैसे पहले बताया के 4-5 shades होते हैं एक ही color के आप गनेश्या जी की मूर्ति को अपनी मर्जी के color कर सकते हो अपनी बताया जी होते हैं अब हम इन लेटर्स के बैक्राउंड में कलर कर रहे हैं हम यहां बार थोड़ से ब्लैक की शैडू दे रहे हैं तांके हमारे जो लेटर्स रहें वो 3D में आ जाएं अब हमारे जाएंड में की शैड़र्स रहे हैं कि हमने जो और पेस्टर यूज़ करने उनके नंबर से आपके सामने डिस्प्लेय हुए थे लेकिन आप अगर अलग कलर करना चाहते हो तो वह आपकी मेर्ची है और पेस्टर में में हमने बैक साइट से अगर पकड़ के कलर करेंगे तो वह लाइट चलेगा अगर जितना उसको आगे से पकड़ेंगे वह उतना डांग हो जाएगा तो ऐसे हम दीरे दीरे स्टैब बई स्टैब हम अपनी शीट को कम्प्लीट करेंगे वर्ण की करेंगे ट्राइब यवीड़्यों क्याएब जाएफा लुद की वह परम आपनाग मैंजाएब сердिक्स मैंदिन स्टैब्ट है मैं ज right एंधिर että